तो हे गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सवाल लिखा हुआ है। ये है आपका कक्षा दसवीं अध्याय तेरह और प्रश्नावली 13.1 का दूसरा सवाल NCERT बुक। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपका क्वेश्चन वेरी मोस्ट है। ये आपका बोर्ड परीक्षा में देखने के साथ साथ यह प्रश्न आपको प्रश्न बैंक में भी देखने को मिला होगा, ठीक है। तो आपको सिखाते हैं और आपको बताते हैं, और आप ये कहेंगे वीडियो को देखने के बाद कि सर ये तो हम खुद लगा लेते, आपने क्यों लगाया, इतना अच्छी तरीके से हम आपको समझाने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कोई बर्तन एक खोखले अर्धगोले के आकार का है, यानी कोई बर्तन है, ठीक है, क्या कह रहा है, कोई बर्तन है एक खोखले अर्धगोले का आकार का है। जैसे आप एक कटोरी ले लीजिए, ठीक है, एक कटोरी ले लीजिए, वो आपकी कहलाती है एक अर्धगोला खोखला, ठीक है। तो किस प्रकार से रहती है वो आप यहाँ पर देख लीजिए सबसे पहले, ठीक है। वो रहती है कटोरी आपकी इस प्रकार की रहती है ना, ये आपकी कटोरी है, इसमें अपन कुछ भी डाल सकते हैं, खोखला है ये, और ये एक अर्धगोला है। अब क्या कह रहा है, जिसके ऊपर एक खोखला बेलन अध्यारोपित है, यानी कि एक बेलन है जो खोखला है वो इसके ऊपर रखा हुआ है, इसके ऊपर खड़ा हुआ है। तो आपका बेलन क्या है वो आप देख लीजिए, ये आपका मान लो बेलन है और ये भी एक खोखला है, यानी कि इसमें भी अपन कुछ भी डाल सकते हैं, ठीक है। तो इसमें अपन को डालना पड़ेगा। अब क्या कह रहा है आपसे, अर्धगोले का व्यास 14 सेंटीमीटर है, यानी कि इस अर्धगोला ये है आपका, इसका केंद्र तो ये होगा। अब व्यास क्या कहलाता है, ये पूरा पूरा, ठीक है, ये आपका व्यास कहलाता है। क्या कह रहा है कि इसका जो व्यास है वो है 14 सेंटीमीटर, ठीक है। अब क्या कह रहा है, और इस बर्तन यानी कि पात्र की कुल ऊंचाई, यानी कि इस अर्धगोले की और इस बेलन की पूरी पूरी ऊंचाई उसने बता दी है, कितनी है, 13 सेंटीमीटर। कितनी है, 13 सेंटीमीटर पूरे की है, पूरे बर्तन की, ना कि केवल बेलन की, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। फिर कह रहा है इस बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, यानी कि ना अर्धगोले की पूछ रहा है ना बेलन की पूछ रहा है, पूरे बर्तन की पूछ रहा है, पूरे बर्तन की आपसे क्या पूछ रहा है, क्षेत्रफल पूछ रहा है, पूरे पूरे बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछ रहा है, यानी कि अंदर का जितना भी है वो आपसे पूछ रहा है। देखो सबसे पहले आप कैसे पता करेंगे, कैसे हमें ये, कैसे हम मतलब कि इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल कैसे ज्ञात कर सकते हैं वो आप यहाँ पर पहले सीख लीजिए। देखो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको सबसे पहले वेलन, क्या लिखा हुआ है, वेलन का आपको क्षेत्रफल पता होना चाहिए, बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र पता होना चाहिए। क्या है, वेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र आपको सबसे पहले पता होना चाहिए, ठीक है, तभी तो आप निकाल पाएंगे। देखो पूरे का निकालना है तो आपको बेलन का और इन दोनों को मिलाकर आपको क्या निकालना है, पूरे आंतरिक मानी कि पूरे बर्तन का, तभी तो निकाल पाएंगे जब आप इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र जानते होंगे और इसका। अगर अपन इन दोनों का निकाल लेंगे, जोड़ देंगे तो पूरे का निकाल आएगा, ठीक है। तो क्या होता है आपका यहाँ पे टू पाई आर एच, ये होता है आपका बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र। अब यहाँ पर और आपको अर्ध गोले का, अब सबसे पहले अपन का गोले का सूत्र पता होना चाहिए, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र पता होना चाहिए ना, फिर तो आपको अर्ध गोले का पता चलेगा। ये आपको सूत्र याद नहीं है तो आपसे नहीं बनेगा। क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है, क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, तो ये होता है आपका। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अपन को अर्ध गोले का निकालना है तो क्या करेंगे, अर्ध क्या निकालना है, अर्ध गोले का। तो अर्ध गोले का निकालना है तो दो का आप भाग दे दीजिए इसी में, तो आपका निकल आएगा अर्ध गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। तो फोर पाई आर स्क्वायर है, ठीक है। यहाँ पर आप दो का भाग देंगे तो दो दूनी चार, तो क्या निकल कर आ जाएगा, टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है, टू पाई आर स्क्वायर. अब यहाँ पर आपको अच्छी तरह से ये समझ में आ गया होगा कि हमें पहले बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है और अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, और जो निकलेगा, मान लीजिए बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल दो निकला और अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल दो निकला, तो आंसर क्या हो जाएगा, चार। ये आपको इस प्रकार से निकालना है। अब सबसे बड़ी बात तो ये आती है, क्या आपको आर का मान पता है, बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल के आर का मान पता है, नहीं पता है अभी, एच का मान पता है, नहीं पता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको आर का मान पता है कि नहीं पता है, वो सब आप यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। तो अब अपन क्या करते हैं, हल। क्या करते हैं, हल। यहाँ पर आपको सबसे पहले लिखना है दिया है, आपको इस प्रकार से लिख लेना है दिया है। सबसे पहले आपको क्या दिया गया है, अर्ध गोले के व्यास कितना है, चौदह सेंटीमीटर, तो आपको लिख लेना है अर्ध, अर्ध गोले का व्यास कितना दिया गया है, चौदह सेंटीमीटर। यानी कि अगर हम इसकी त्रिज्या निकालना चाहें तो कितनी हो जाएगी, देखो ये आपकी त्रिज्या यहाँ पे पूरा व्यास है, अगर हम यहाँ से यहाँ तक का केवल निकालना चाहें तो त्रिज्या निकाल सकते हैं। तो अर्ध गोले की त्रिज्या क्या हो जाएगी, अर्ध गोले की त्रिज्या, और त्रिज्या को हम आर से डोनेट करेंगे तो क्या हो जाएगा, चौदह। देखो व्यास का कहलाता है पूरा, और व्यास को अगर हम आधा कर देंगे तो त्रिज्या निकल आएगी, तो चौदह का आधा करेंगे तो सात हो जाएगा, सात सेंटीमीटर, ठीक है। अब आपको बता दिया जाए देखो ये आपका अर्धगोला है ये, ठीक है, खोखला बर्तन है, इसी के ऊपर तो आपका ये बेलन अध्यारोपित है, यानी कि जितनी इसकी त्रिज्या होगी, यानी कि जितना इसका व्यास होगा उतना इसका होगा, ठीक है, यानी कि इसका व्यास भी आपका कितना होगा, चौदह सेंटीमीटर होगा। अगर हम बेलन की त्रिज्या निकालना चाहें तो सात ही आएगी, तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं बेलन की त्रिज्या, बेलन की त्रिज्या कितनी हो जाएगी, सात सेंटीमीटर ही हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर आप क्या देखेंगे, अब आपको देखो, अब अपन ने इतनी चीज निकाल ली, अब आपको एक चीज और निकालनी है, एच का मान। सब आपका निकल आया है, आर का मान निकाल लिया है अपन ने, बेलन में पृष्ठीय क्षेत्रफल जो आर इसमें है अपन ने वो निकाल लिया है, और अर्ध गोले की त्रिज्या भी आर निकाल ली। अब बचा केवल एच। अब एच का मान कैसे निकालेंगे वो आप देख लीजिए। देखो आपको कैसे निकालना है, यहाँ पे लिखेंगे आप बेलन की ऊंचाई बराबर, आप क्या करेंगे, देखो यहाँ पर समझिए आप, देखो ये आपका पूरा व्यास था और ये आपकी यहाँ से त्रिज्या थी और ये त्रिज्या थी, तो बीच से ये भी त्रिज्या भी तो आपकी सेम होगी। देखो यहाँ से यहाँ तक का पूरा व्यास कितना है, चौदह सेंटीमीटर है, और चौदह सेंट अगर अपन को त्रिज्या निकालना है तो ये आपकी केवल सात सेंटीमीटर हो जाएगी। और यहाँ पर आप नीचे की त्रिज्या निकालना चाहें तो ये भी तो होगी आपकी कितने की, सात सेंटीमीटर की, कितनी होगी, सात सेंटीमीटर की। यानी कि अगर हम कह सकते हैं कि इसकी जो लंबाई है, वो ऊंचाई है, वो आपकी सात सेंटीमीटर है। कितनी है, सात सेंटीमीटर है। देखो ये त्रिज्या बराबर है आपकी, देखो ये त्रिज्या जितनी होगा उतना आपका अर्धगोला होगा, यानी कि अर्धगोले की ऊंचाई कितनी है, सात। अगर हम बेलन की ऊंचाई निकालना चाहें, क्योंकि ये तेरह आपको पता किसकी दी गई है, ये तेरह, ये आपको तेरह पता किसकी दी गई, पूरे बर्तन की ऊंचाई दी गई है, ना कि बेलन की आपको ऊंचाई दी गई है, नहीं दी गई है ना। तो आपको अलग से बेलन की ऊंचाई कैसे निकालेंगे, आप क्या करेंगे, बेलन की ऊंचाई निकालने के लिए अर्धगोले की ऊंचाई पूरे बर्तन से घटा देंगे तो निकल आएगी। यानी कि आपको क्या करना है, बेलन की ऊंचाई बराबर पूरे बर्तन, यानी कि पूरे बर्तन की ऊंचाई, पूरे बर्तन की ऊंचाई माइनस अर्ध गोले की ऊंचाई, माइनस अर्ध गोले की ऊंचाई। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी है बर्तन की ऊंचाई, तेरह सेंटीमीटर, और माइनस अर्ध गोले की ऊंचाई कितनी है, सात सेंटीमीटर। यानी कि आपको कितनी निकल कर आ गई, छः सेंटीमीटर बेलन की ऊंचाई, बेलन की ऊंचाई। आपको अब सब कुछ मिल गया है। अब आपको केवल सूत्र में ये सभी मान रखना है, और मान रखने के बाद आपको क्या करना है वो आप यहाँ पर लिख लीजिए, प्रश्नानुसार, ठीक है, ये आप लिख लेंगे, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लेना है। बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको निकाल लेना है। क्या है? टू पाई आर एच। अब आप मान रख दो बस, दो है दो लिख दो। पाई का मान क्या कहलाता है? बाईस बटे सात गुणे आर का मान क्या है? सात, ठीक है, क्या है? सात गुणे एच का मान क्या है? छः, ये आप लिख दो। अब यहाँ पर आप नीचे देखेंगे, देखो सात से सात कट जाएगा, अब देखो बाईस दूनी चौवालीस हो जाएगा गुणे छः। अब इसका आप गुणा कर लीजिए कितना आएगा, देखो छः चौको चौबीस, छः चौको चौबीस और चौबीस दो होगा, ये हो जाएंगे आपके छब्बीस, ठीक है। ये आपका कितना हो जाएगा? सेंटीमीटर स्क्वायर, क्योंकि अपन क्षेत्रफल ज्ञात कर रहे हैं ना। अब इसके बाद अपन क्या निकालेंगे, ठीक है, इसके बाद अपन क्या निकालेंगे, अर्ध गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल। क्या निकालेंगे? अर्ध गोले, अर्ध गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर क्या है आपका यहाँ पर, ये आपका अलग हो गया, ठीक है, ये सिस्टम पूरा। अब अपन ये निकालेंगे कितना होता है, टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है, ये आपको निकालना है। तो यहाँ पर देखो जगह नहीं बची होने के कारण आपको क्या करना है, आपको देखते रहना, छोटे अक्षरों में लिख रहा हूँ, दो गुणे पाई का मान बाईस गुणे सात गुणे आर स्क्वायर, यानी कि सात है ना आर का मान, देख सकते हैं अर्ध गोले की तरह सात, तो अपन स्क्वायर की जगह दो बार लिख सकते हैं, तो सात से सात कट जाएगा, बाईस दूनी हो जाएगा चौवालीस, ठीक है, और गुणे सात है तो सात का भी गुणा कर लीजिए आप। देखो सात का सात, सात दूनी चौदह, सात के सात चौको अट्ठाईस, हासिल आएगा दो, सात चौको अट्ठाईस और अट्ठाईस दो तीस, क्या हो जाएगा तीन सौ आठ। यानी कि आपको अर्ध गोले क्या लिखा हुआ है, अर्ध, अर्ध गोले, अर्ध गोले का क्षेत्रफल आपका कितना निकल के आया तीन सौ आठ। और हमने शुरू में क्या बताया था आपको, पूरे आंतरिक पृष्ठ यानी कि इस बर्तन का, यानी कि पूरे बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। अगर हमने बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लिया और अर्धगोले का निकाल लिया, दोनों को जोड़ देंगे तो पूरे बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल निकल आएगा। तो आप कहाँ देखेंगे, अब देख, आपको ना दिख रहा हो तो ठीक है, दिख रहा हो तो, तो ठीक है। अब क्या कर सकते हैं यार, आप भी सोच लीजिए। अब देखो आपको क्या लिखना है पूरा यहाँ पे, बर्तन का, बर्तन का आंतरिक, आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर आपको लिखना है बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है दो सौ चौंसठ, ठीक है, और फिर आपको प्लस लगा लेना है, फिर लिखना है अर्ध गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है, टू पाई आर स्क्वायर था, 308 आया, 360, 308 सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि 308। इन दोनों को आपको जोड़ लेना है, क्या आएगा देखो आठ, आठ और चार बारह हो जाएंगे, फिर ठीक है छः और छः एक सात हो जाएगा और तीन दो पाँच हो जाएगा, पाँच सौ बहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर आपका क्या आएगा, पूरे बर्तन का आंतरिक, पूरे आंतरिक क्या है, इस बर्तन का आंतरिक पूरा पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या आएगा, पाँच सौ बहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं हट जा रहा हूँ, ठीक है। अगर आप पूरा अच्छी तरह से, मैं क्या कह रहा हूँ, अगर आप इसको पूरी अच्छी तरह से समझ गए हो ना तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय, और कटाक से शेयर मारो।